वीकेंड पर एक ही बिल्डिंग में काम करने वाले कोवरकर्स एक लिफ्ट में फस जाते हैं अब इन्हें बचाने वाला दो तीन दीन तब कोई भी आने ने वाला था कहानी में ट्विस्ट तब आता है जब इनके फसने की पीछे भी एक राज दफन था अगर आप कोई वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज इसे लाइक और कमेंट जरू कर दीजिए अब बीना किसी दरीके एक्स्प्लेंशन स्टार्ट करते हैं मुवी स्टार्ट होती है और हम हमारी मेन ग्यारेक्टर जैनिवर को ओफिस में काम करता हो देखते हैं आज बहुत ही लेट हो चुका था उसके साथ ओफिस में कोई भी नहीं था पर फिर भी वो काम कर रही थी थोड़े दिनों पहले उसके फियांसी के साथ उसका जगड़ा हो गया था इस वाज़े से उनों ने breakup कर लिया था पर विकेंड पर जाकर वो से सप्राइस करने वाली थी इसके बार में वो एक email लिखती है पर इसे send नहीं करती है क्योंकि ये एक सप्राइस था नेक्सिन में हम अमारा और एक मैन क्यारेक्टर देखते है जिसका नाम है गाय यह भी यहाँ से निकलने के लिए रेडी हो रहा था यह दोनों अलग-अलग फ्लोर उबर एक ही लिफ्ट में चड़े गाय जेनिफर से मिलते उसे comfortable feel कराने के लिए जोक स्वगरा करना स्टार्ट कर देता है लिफ्ट में ड्रॉइंग बनी थी गाय ने जेनिफर को ड्रॉइंग दिखाए तब ही अचानक से लिफ्ट बन हो जाती है लिफ्ट में electricity थी पर फिर भी कोई भी बटन काम नहीं कर रहा था इन्होंने alarm वेगरा दभाने की कोशिश की पर कुछ भी work नहीं कर रहा था लिफ्ट में जेनिफर ने camera को notice किया camera में wack वे वे वेगरा करते हैं पर दूसरी side पर कोई भी नहीं था ये फोन करकर किसी कहल मांग सकते थे पर रेंज भी नहीं आ रही थी अब इस लिफ्ट में ये पाच दिनों के लिए ट्रैप्ट है फ्राइडे सैटरेडे संडे और दो दीन की छुट्टी थी गाय ने जेनिफर को कहा कि मैंने अभी-अभी इस बिल्ली में जॉब जॉइन किया है उसे इस लिफ्ट के बार में जादा कुछ भी पता नहीं है जेनिफर ने का आकी कभी-कभी ये लिफ्ट आवाज करती थी शायद इसी वज़े से स्टग हो गई है काय को अचानक से आईडाया कि लिफ्ट के उपर से ये एक्जिट हो सकते है हर लिफ्ट में एक्जिट होने के लिए कुछ ना कुछ तो हता है उसने खुद खोलने की कोशिश की पर उसकी इतनी हाइट नहीं थी फिर वो जोखकर जेनिफर को उपर की सीलिंग चेक करने के लिए गहता है जेनिफर के चेक करने के बाद भी ये ओपन नहीं हो रहा था इन्होंने बहुत राय किया पर कुछ भी नहीं हुआ एक घंडा बीद गया और जेनिफर रेलाइस करती है कि अब उसकी फ्लाइट उसने मिस करती है वो गुस्सा होगे और सारी चीज़ों को गालिया देने लगके उसे ब्यास लगी थी तो गाया ने उसे अपनी बॉटल दिये जेनिफर उसका पानी बिने से मना करती है पर गाया ने कहा हमारे पास एक तो एक पानी है दूसरी वाइन की बॉटल अब तुम डिसाइड करो वो मज़ाग में कहता है वाइन की बॉटल ओपन करने के लिए मैरे पास ओपनर भी है जेनिवर ने भी अपनी पर से निकाल कर उसे एक ओपनर दिखाया इस पर ये दोनों बहुत अस्ते हैं उसने विरबानी पी लिया था वो गाय को as a gesture एक चॉकलेट डे दिया उसने कहा अब हमें सारी चीज़े एकदम तोल माप कर यूज़ करनी चाहिए हम यहाँ पर शायद पास दिनों के लिए फसे रह सकते हैं अब इसके बाद और चार घंटे पीट गए थे उसे पी करना था पर गाय के सामने इस तरीके से टॉलेट करना उसे अजीब लगता है गाय ने फिर उसे एक बोटल दी कहा कि एक नैचरल चीज है इसमें कोई भी शरम करने की ज़रूरत नहीं है उसे मूडने के लिए गएती है और फिर टॉलेट कर लेती है उसने अब रियालिटी को एकसेप्ट कर लिया था कि अब यहाँ फसे रहेंगे लिफ में जो ड्रॉइंग बनी थी उसी ड्रॉइंग को कम्प्रीट कर लेती है जनिफर गाय से बुछती है क्या तुम्हारी कोई भी गल्फेंड वेकराने है जो तुम अगर घर पर ना आओ तो पुलिस को कॉल करकर तुम्हारे बारे में पता करेगी मैट कहता है कि ऐसा कोई भी नहीं है जनिफर ने भी अपने फियांसे के बारे में उसे कहा उसे सप्राइज देने वाली थी तो फियांसे को भी उसके आने के बारे में कुछ भी पता नहीं था ये दोनों रेलाइस करते हैं कि वो कितने सेम है गाय ने फिर wine की bottle खोल ली time pass करने के लिए दोनों एक दूसरे की drawing बनाने लगते है गाय ने जनिफर की बहुत ही अच्छे से drawing बनाई थी पर जनिफर उसके एक funny से drawing बनाती है जनिफर को इसके लिए बुरा लगा और हो गहती है तुमने मेरी जो picture बनाई इसे में मेरी profile picture रहूंगी बाते करते करते खाने पर discuss करने लग गए तो ने भुगे थे तो जनिफर ने कहा कि subject हम change करते है अलग-अलग topic पर discuss करते हुए एक दूसरे के partner के साथ crazy story बताने लग जाते है जनिफर कहती है कि एक बार में मेरी boyfriend के साथ library में intimate हुई थी मैट पहले तो बहुत ही शर्मा रहा था पर बात में हो गहता है कि मेरी एक cover कर दी हम एक बार drive पर गए थे वही पर intimate हुए थे यह सब बताते हुए उसे जनिफर के लिए feelings आ गए जनिफर को भी इससे कोई भी problem नहीं था फिरे दोनों यही पर intimate हो जाते है intimate होने के बाद गाई ने जनिफर से का यह तुमारे प्यार में पढ़ सकता हूँ यह बाद जनिफर को बहुत ही अजीब लगी वो से गयती कि हमारे बीच में जो भी हुआ इसके बारे में हम भूल जाएंगे वो अपने फियांसे से बहुत प्यार करती थी उसके बास वापस जाना चाहती थी गाई को इस बात ने बहुत हर्ट कर दिया वो गहता है मुझे लगा था कि हम दोनों में एक कनीशन है क्या तुमें कुछ भी फील नहीं हुआ जनिवर ने कहा कि ऐसा कुछ भी नहीं है वो उसके फियांसे के साथ बहुत सालों से थी तो उनमें एक अंडरस्टैंडिंग थी जनिवर की ये सब बाते सुनकर एक बंड लिफ्ट में होने की बावचूत एक दूसरे से बहुत ही दूर है इस सारा गाय महसूस करता है उसके आग में असो आ गए थे जनिवर उसे कहती है हम एक दूसरे को सही तरीके से जानते भी नहीं अचानक से गाय का बिहेवेल चेंज हो गया वो अपने मोबाइल में उसे CCTV फूटेज दिखाता है कहता है कि मैं रोज तुमें देखता हो तुम जब काम बराती हो काम से जाती हो हर रोज में तुमें ही देखता रहता हो वो एक्चुल में इसी बिल्डी में सिकुरिटी गार्ड है उसने पहले जनिवर को जुट कहा था किसी बिल्डी में अकाउंटन्ट है उसने कन्वेस किया कि सब कुछ मैंने प्लान किया था वो जेनिफर के साथ एक दूसरे को जानने के लिए चांस चाता था वो चाता था कि जेनिफर उसे पहजाने इसी वज़ेस उसने सब कुछ किया था वो अपने बॉकिट से चावी निकालता है और लिफ स्टार्ट हो जाती है जेनिफर उस पर गुसा हो गई कहती है कि अब मैं पुलिस को कॉल करूंगे तुमने जो भी क्या इसके लिए तुम्हें भूगतना पड़ेगा इस सुनने के बाद गाये ने लिफ बंग कर दिया जेन जेनिफर गुसा होकर अपने शूर से गाये को अनकॉंशेस कर देती है उसे चेक करने के लिए पर गाये कॉंशेस था उसे भी मार कर बेहोश कर देता है जेनिफर के होश में आने के बाद गाये उसे कहता है एक बहुत ही अच्छा प्लान था यहां लिफ में हमारे बीच में कोई भी distraction नहीं था तो हमें एक दूसरे को जान पाए practically हमारी पूरी relationship इस lift में हो गए हम एक दूसरे से मिले एक दूसरे को जाना और break up भी हो गया जैनिफर अब भी बहुत गुस्सा थी वसने अपने फियांसे के लिए जो gift लाया था कि guy ने चेक किया इसमें एक अच्छा-चा शर्ट है जो guy पहन लेता है guy के बास भी एक gift है जिसमें सीगार, lighter और एक cutter है गुस्से में guy ने lift का एक light तोड़ दिया फिर उसे idea आता है कि या light बदलने के लिए कुछ ना कुछ तो वे होगा उसके पास के bottles उसने छट पर मार कर उसे खोल लिया वो जैनिफर से गहता है कि तुम मुझे support दो मैं उपर जाकर इस lift को खोल दूँगा जैनिफर उस पर believe नहीं करती कहती है कि मैं उपर जाती हूँ मेरा wait कम है और मैं जल्दी से तुमें open कर दूँगी गाय को उस पर शक आने लग गया था पर उसे जो बात सुननी थी यही जैनिफर ने गई वो गय थी कि हमने एक साथ इतना सारा time spent किया मैं तुमें धोका क्यों दूँगी गाय भी फिर उसे help करने के लिए मान जाता है और जैनिफर उपर आके उपर आने के बाद जैनिफर ने उसे धोका दे दिया मैट बहुत डिस्टब हो जाता है वो कुछ भी करकर उपर आने की कोशिश करता है उसने अपने कपड़े निकाले उससे एक रस्सी बनाकर उपर वो आ जाता है जैनिफर ज़रा जादा उपर चली गई थी वो डोर को पकड़नी वाली थी तब नीचे से गाय आया और उसे पकड़ कर फिसल लिफ्ट में लेकर आता है ये दोनों इससे इंजोर हो गए थे गाय अनकॉंशेस हो गया और जैनिफर होश में आ गई लिफ्ट तैस नहीं थी तो उसने यहाँ पर फायर अलाम को नोटिस किया गाय के गिफ्ट में से उसने लाइटर निकाल कर थोड़ी सी आग बनाने की कुशिश की गाय को होशाने के बाद हो गयता है ये सब वर्क नहीं करेगा हमने बचाने के लिए कोई भी आने नहीं वाला जैनिफर जल्दी से उसे मार कर उसके हाथ पैर बान देती है वो गहती कि हम यहाँ से जल से निकल जाएंगे पर तुमें सब कुछ अभी के अभी कनफेस करना पड़ेगा वो बाद में कोट में जुटी सावित नहीं हो सकती तो मैटकोस ने का तुम सब कुछ अभ कनफेस कर दो अगर गाय ने इसा नहीं किया तो जैनिफर उसे बहुती बुरी तरीके से हर्ट करने वाली थी गाय फिर सारी चीज़े कनफेस कर देता है जैनिफर फाइनल उसे पुछती है तुमने यह सब किया क्यों गाय क्याता है कि मैं हर रोज तुम्हें देखता था तुम बहुत ही ब्यूटिफूल थी पर मैं एक सिकुरिटी गार्ड हो इस वज़े से मैं कभी भी तुम्हें अप्रोश नहीं कर पाता मैं हमेरे चाहसे सिकुरिटी गार्ड नहीं था मैं एक्चुल मैं एक अकाउंटन था और बहुत सारे पैसे कमाता था जो स्टोरी मैंने तुम्हें बताई थी कि कार में मेरी कोवर कर के साथ मैं इंटिमेट हो रहा था तब ही उसका एक्सिडेंट हो गया उस पर चार्जेस लगे पर गाय के पास बहुत सारे पैसे थे तो सिक्स मन्स में वह बाहर आ गया पर बाहर आने के बाद उसे कोई भी काम नहीं मिलता था स्लोली स्लोली उसके फाइनाशल सिचुएशन खराब हो गे और उसे सेकुरिटी गार्ड का काम करना पड़ा वो जैनिफर से कहता है कि मैं फिर से मेरी ओल लाइफ को महसूस करना चाहता था इसी वज़े से उसने सब कुछ प्लान किया निकसिन में हम देखते है कि मैट के साथ काम करने वाला सेकुरिटी गार्ड ये अपनी गल्फरेंड को छट दिखाने के लिए यहाँ पर लेकर आता है उसने तो छुट्टी ली थी वो वापस आने नहीं वाला था पर गल्फरेंड को यहाँ लेकर आया वो रोडिस करता है कि गाय आसपास कही भी नहीं है उसने कैमेरे में जेनिफर और गाय को लिफ में देखा वो जल्दी से उनकी हेल्फ करने के लिए पहुश गया फ्रेंड आया और लिफ को ओपन करने की कोशिश करता है पर यह सिर्फ थोड़ी सी ओपन हो रही थी वो अपनी कीज लेने के लिए वापस जाता है तभी गाय जेनिफर पर हमला करकर उसे बेहुश कर देता है वो वापस आया और अपनी कीज उसने मैट को दे दी गाय कहता है कि उपर आओ मुझे हेल्प की जरूरत है वो आधा ही अंदर आया था तभी गाय ने लिफ को चालू करकर उसे मार डाला वो लिफ में उसकी बाड़ी रख देता है जेनिफर को ले जाकर अपनी गाड़ी की ट्रंग में डाल दिया नीचे आकर उसने शावर लिया, कपड़े पहने लॉबी में आकर अपने फ्रेंड की गल्फरेंड को उसने नोटिस किया वो उसके बॉइफरेंड के बारे में उसे पुछती है तो गाए ने कहा कि वो तो चला गया गल्फरेंड ज़रा सस्पीशेस होकर यहां से जा रही थी तो मैट उस पर भी हमला करकर उसे मार डालता है अब इसके बाद अपनी गाड़ी में जेनिफर को एक सुमसान रस्ती पर वो लेकर गया वो थ्रेश के अन में पेट्रोल वेगरा डाल कर जेनिफर की बॉड़ी को जला देने वाला था वो जब ड्रंक खोलता है तो जेनिफर जिन्दा थी उस पर वो हमला कर देती है जल्दी से गाड़ी में बैठ गी और आगे चलीगी उसने पीछे देखा तो गाए अब भी जिन्दा था वो बहुत ज़्यादा गुस्सा हो जाती है रिवर्स में जोर से गाड़ी लेकर गाय को उसने मार डाला गाय को इडिस बिट में डालकर पेट्रोल छिड़क कर मार डाल दिया इसे के साथ यह मूवी एंड हो गए अगर आपको यह वीडियो अच लगा तो प्लीज इसे लाइक और कमेंट ज़रू कर दीजेगा मैं बहुत सारी मूवी लेकर आत रहत हूँ तो प्लीज इस चानल को सब्सक्राइब कर दीजे और बेल इडिवेशन आइकोन दाने मत भूलियेगा